Hello everyone, welcome to your English class. तो जितने भी मेरे टेंथ क्लास के बच्चे हैं जल्दी से एक बारी क्लास को ज्वाइन कर जाएं, क्योंकि ये सेशन आज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हम लोगों ने एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था, उस चैप्टर का पार्ट वन हम कर चुके हैं, आज हम पार्ट टू करने वाले हैं। ठीक है, तो फर्स्ट फ्लाइट आपकी जो बुक है उसका चैप्टर नंबर सेवन है glimpses of india, उसका पार्ट वन यानी कि अ बेकर फ्रॉम गोवा जो आपका टॉपिक था वो प्रीवियस लेक्चर में कवर हो चुका है, तो उसमें हमने पूरा बढ़िया तरीके से वो पूरा पोर्शन पढ़ लिया, उसकी प्रैक्टिस भी कर ली है। आज हम उसके टेक्स्ट नंबर टू यानी कि पार्ट नंबर टू पर आ गए हैं। ठीक है, चलो तो सारे बच्चे एक बार जल्दी से जुड़ जाए भाई, जल्दी से क्लास के अंदर आ जाएं तो हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे। एंड जितने भी नए बच्चे आज की क्लास में जुड़ रहे हैं मेरे साथ, तो एक बारी मैं आप लोगों को अपने आप से पहचान करवा दूं, एक बारी अपना इंट्रोडक्शन दे दूं। So hi guys, my name is Nikita and I am your English educator. I will be teaching you English and will be preparing for CBSE term two exam together. ठीक है, तो हम लोग आपका CBSE Term 2 का जो एग्जाम है उसके साथ में तैयारी करने वाले हैं भाई। सो, बढ़िया सी तैयारी होगी, जोश में तैयारी होगी। अब मैं पहले ही बता दूं बेटा कि आप लोगों का, जैसे कि मैंने अभी अभी बताया कि चैप्टर नंबर सेवन कौन सी बुक का, फर्स्ट फ्लाइट बुक का चैप्टर नंबर सेवन जो है glimpses of india है। बड़ा ही प्यारा चैप्टर है यार। और उस चैप्टर के अंदर आपका glimpses of india का मतलब क्या होता है, भारत की झलक। तो हम भारत की कुछ झलक देख रहे हैं, पर किस प्रकार देख रहे हैं, हम अलग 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 जगहों के बारे में पढ़ रहे हैं। सो, पहला जो टेक्स्ट था आपका वो था अ बेकर फ्रॉम गोवा, यानी कि हमने गोवा और गोवा में रहने वाले एक बेकर की और बहुत सारे बेकर्स जो हैं उन सब के बारे में जाना, उस जगह के बारे में जाना, उस कल्चर के बारे में जाना। आज की क्लास के अंदर हम आ चुके हैं हमारे सेकंड पार्ट पर। हमारा जो सफर चला था, हरा जिस सफर को हमने शुरू किया था साथ में glimpses of india, जिसके अंदर हम भारत की अलग अलग झलक देख रहे थे, अलग अलग जगहों को देख रहे थे, उसमें आज हम स्टेप नंबर टू पर आ चुके हैं। हमारी गाड़ी ने कहीं और क्या कर लिया है, मोड़ ले लिया है और वो मुड़ करके आ गई है कूर्ग में। सो आज की क्लास के अंदर हम कूर्ग के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये आपके glimpses of india जो चैप्टर है उसका पार्ट नंबर टू है। ठीक है, सो आज की क्लास में खूब मजा आने वाला है। एंड कूर्ग, मैंने ये जब चैप्टर पढ़ा, this chapter is so beautiful. एक बहुत ही सुंदर सी जगह के बारे में हमें इसमें पता चल रहा है और ये चैप्टर जो है वो लिखा गया है लोकेश अबरोल के द्वारा। सो बेटा ये आपके यहाँ पर राइटर हैं, ठीक है, Lokesh Abrol is your writer. इस नाम को जरा अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि ये आ जाता है एग्जाम्स के अंदर। ठीक है, सो दिस इज आस्क्ड, ये आता है, सीबीएसई पूछ लेता है एग्जाम में कि अपने राइटर का नाम बताओ। सो कूर्ग चैप्टर जो है, चैप्टर नहीं है बट ये पार्ट है एक। चैप्टर का नाम glimpses of india है, मैं लिख देती हूँ यहाँ पर। चैप्टर का नाम है glimpses of india, लेकिन उसके अंदर पार्ट टू क्या है, glimpses of india. ओके, पार्ट नंबर टू क्या है इसका? कूर्ग, ये है। और ये कहानी जो है, ये लिख रहे हैं लोकेश अब्रोल। अब इस किस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर कूर्ग के बारे में इतनी प्यारी प्यारी चीजें हमें जानने को मिलती हैं। बड़ी प्यारी जगह है कूर्ग। सो लोकेश अब्रोल जो है ना, वो इस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर हम लोगों को कूर्ग के बारे में बहुत डिटेल में बता रहे हैं कि भाई ये जगह कहाँ है, इस जगह की खासियत क्या है, इस जगह की हिस्ट्री क्या है, यहाँ के लोग कैसे हैं, अगर आप यहाँ जाओगे तो आपको यहाँ पे क्या-क्या देखने को मिलेगा, क्या-क्या करने को मिलेगा, सारी चीजें हमें कूर्ग के बारे में बता रहे हैं। और जब चैप्टर रीड करो ना तो ऐसा लगता है जैसे कि मैं सच में कूर्ग में हूँ। मतलब आपको भी फील आएगी चैप्टर पढ़ते पढ़ते कि जैसे हम सच में ना इस चैप्टर को रीड करते करते ऐसा लगेगा जैसे हम सच में कूर्ग जा चुके हैं एंड वो प्यारी सी जगह हम खुद अपनी आँखों से देख रहे हैं। सो, इतना प्यारा, इतना एक्साइटिंग, इतना इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये कि आप उसे रीड करोगे तो आपको फील आएगा कि सच में भाई हम कूर्ग में बैठे हुए हैं। So I can't wait to start it. जल्दी से इस चैप्टर को शुरू कर देते हैं हम लोग, ठीक है बेटा? चलो। सो, यहाँ ना एक बहुत ही अच्छी चीज हमें देखने को मिली कि कूर्ग की स्पेशलिटी लोकेश अब्रोल ने स्टार्टिंग में ही बता दी है। जैसे ही बुक के अंदर आपको कूर्ग चैप्टर का क्या मिलेगा बेटा, कूर्ग चैप्टर का ये जो टॉपिक है हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर सेवन, ठीक है, मैं दोबारा बता दूँ, glimpses of india में यहाँ लिख भी देती हूँ, ये आपका चैप्टर नंबर सेवन है, ठीक है। सो इस चैप्टर के अंदर पार्ट टू जब आप कूर्ग के बारे में पढ़ते हो तो उसके नीचे एक लाइन आपको देखने को मिलती है कि कूर्ग इज कॉफी कंट्री। भाई कॉफी कंट्री बोलते हैं इसको, यानी कि यहीं से हमें समझ में आ रहा है कि कूर्ग में कॉफी उगती है और बड़ी प्यारी होती है। मतलब हमने सुना है कि असम जो है, है ना, दार्जिलिंग वगैरह, वहां की चाय बड़ी अच्छी है। तो अब आप दूसरी चीज अपनी लिस्ट में डाल लो कि यहाँ की कॉफी बड़ी अच्छी है। और जितने भी कॉफी लवर्स हैं यहाँ पर मेरी तरह, ठीक है, I love coffee, तो जितने भी लोग यहाँ पर कॉफी लवर्स हैं उनको तो मजा आने वाला है क्योंकि कूर्ग बहुत ही ज्यादा फेमस है किसके लिए, कॉफी के लिए। सो अगर कभी आप लोगों का ट्रिप बने ना कूर्ग जाने का, सो वहां की कॉफी जरूर टेस्ट कीजिएगा और इसको याद भी रखना बेटा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है यहां पर ना इस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर आपको कूर्ग के बारे में इतनी सारी चीजें पता चल रही हैं कि ये चीज जगह किसके लिए फेमस है, यहाँ पर क्या-क्या चीजें हैं, किधर किधर आप जा सकते हो घूमने के लिए, यहाँ का इतिहास क्या है, इतना कुछ आपको यहाँ पे पता चल रहा है कि कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो एवरीथिंग, एवरी डिटेल क्या है, is very important for you अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ठीक है। सो सबसे पहली डिटेल तो हमें यही पता चल रही है कि कूर्ग भाई अपनी कॉफी के लिए बहुत फेमस है और famous for its rain forest and spices, यानी कि अपने रेन फॉरेस्ट के लिए भी बहुत फेमस है और अपने मसाले, अपने मसालों के लिए, स्पाइसेस वो होते हैं ना मसाले जो हम अपनी सब्जियों में डालते हैं, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया, ये सारी चीजें, तो ये अपने मसालों के लिए बहुत फेमस है। तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि कूर्ग की ना क्या है, एक लिस्ट है। लिस्ट में सबसे पहले आती है कॉफी। तो यानी कि अगर हम अगली बारी कहाँ जाते हैं, हम अगली बारी अगर कूर्ग जाते हैं तो वहां की कॉफी जरूर देखनी है, वहां के रेन फॉरेस्ट आपको जरूर देखने हैं, ठीक है।
और आपको वहां के मसाले यानी कि स्पाइसेस जरूर देखने हैं। सो ये तीन चीजें देखनी है। अब आधा तो कूर्ग हम इस चैप्टर को पढ़ते पढ़ते ही घूम के आ जाएंगे, ठीक है। सो जल्दी से इस चैप्टर को शुरू कर ले हम लोग। चलिए बेटा, तो जल्दी से हम इस चैप्टर को शुरू कर लेते हैं, इस पार्ट को, इस टेक्स्ट नंबर टू को शुरू कर लेते हैं। सो, अब देखो, किताब के अंदर, बुक के अंदर आपको जो चैप्टर दिया है वो एक फ्लो में दे रखा है, लेकिन मैंने आपके, मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको पढ़ाऊं तो बेटा मैंने इस चैप्टर को बांट दिया है। अब पूरे चैप्टर में बहुत सारे पैराग्राफ हैं, paragraph number one, paragraph number two, paragraph number three, लेकिन शुरुआत के जो पैराग्राफ है ना उसके अंदर पता है किस बारे में बात हो रही है? उसके अंदर लोकेश अब्रोल हमको कूर्ग की लोकेशन और उसके फीचर्स के बारे में बता रहे हैं। यानी कि सबसे पहली लाइन में आपको और पहले के कुछ चंद पैराग्राफ के अंदर आपको पता चलेगा कि कूर्ग कहाँ स्थित है और यहाँ की फीचर्स क्या हैं, ठीक है, यहाँ की खासियत क्या है इस जगह की। चलो तो शुरू कर लेते हैं। तो चैप्टर कुछ इस तरीके से शुरू हो रहा है कि वो पहली लाइन में आपको बता रहे हैं कि यार मिड वे बिटवीन मैसूर, यानी कि मैसूर और कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलोर, ठीक है, तो ये मैसूर और मैंगलोर के बीच में कहीं पर ये सुंदर सी स्वर्ग जैसी जगह है जिसका नाम है कूर्ग, ठीक है। और वो पता है इतनी सुंदर है, मतलब हमें यहीं से समझ में आ रहा है कि वो लोकेश अब्रोल इस इस जगह के बारे में कुछ इस तरीके से बात कर रहे हैं, इस जगह को डिफाइन कर रहे हैं कि ऐसे मानो कि एक स्वर्ग का टुकड़ा जो है वो तैरता हुआ इधर की ओर आ गया, मतलब वो स्वर्ग से कंपेयर कर रहे हैं इस जगह को। तो सोचो कितनी सुंदर होगी। अगर कोई इंसान बोले, ऐसे बोलते ना कि कश्मीर जो है वो तो it is heaven on earth, बोला जाता है कि कश्मीर क्या है भाई, जमीन पर आ गया उस स्वर्ग, इतनी सुंदर जगह है। तो हमारे जो राइटर हैं लोकेश अब्रोल, वो कह रहे हैं कूर्ग एक ऐसी जगह है जो कहां पर मिलेगी आपको, मैसूर और मैंगलोर के बीच में है ये जगह। और ऐसा लगता है कि a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God, यानी कि भगवान के क्या है किंगडम से एक जगह हेवन की, वो क्या है, वो बहती बहती यहां आ गई हो जमीन पर। यानी कि ये भी क्या बोल रहे हैं एक तरीके से, ये भी कह रहे हैं कि कूर्ग इतनी सुंदर जगह है, मानो जमीन पर स्वर्ग उतर आया हो, इतनी प्यारी जगह है कूर्ग। तो ये वो बोल रहे हैं। और कहाँ है वो, इसकी लोकेशन याद रखनी है बच्चे, लोकेशन कहाँ है उसकी, मैसूर और मैंगलोर के बीच में है ये जगह, ठीक है। सो एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है, आपको कूर्ग के बारे में सारी चीजें पता होनी चाहिए कि इसकी लोकेशन पहली बात तो क्या है, मैसूर और मैंगलोर के बीच में। और वो क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं वो इतनी सुंदर है मानो कि भगवान के किंगडम में से, है ना, भगवान के किंगडम में से एक छोटा सा टुकड़ा जो है वो धीरे धीरे से स्वर्ग का तैरता तैरता यहाँ जमीन पे आ गया है, उड़ता उड़ता कहीं से भटकता भटकता जमीन पर आ गया, इतना सुंदर है, मतलब स्वर्ग का टुकड़ा लगता है वो, ठीक है। फिर उसके बाद वो बोल रहे हैं कि ये जगह किसके लिए है, this land of rolling hills, यानी कि आपको यहां पर पहाड़ी पहाड़ दिखेंगे।
तो कूर्ग यानी कि किससे घिरा हुआ है? पहाड़ों से घिरा हुआ है। हिल स्टेशन है एक तरीके से, हिल्स हैं यहाँ पे बहुत सारे। और कैसा है? Is inhabited by proud race of martial men, यानी कि यहाँ पर कौन रह रहा है? इनहेबिटेड का मतलब है यहाँ पर कौन स्थित है, यहाँ पर कौन रहता है। वो बोल रहे हैं कि इतनी सुंदर जगह जो मैसूर और मैंगलोर के बीच में है, जिसको बोलते हैं कि भगवान का स्वर्ग है ये। ये मानो कि स्वर्ग का एक टुकड़ा है जमीन पर, इतनी सुंदर जगह है। और ये पहाड़ों से घिरी हुई जो जगह है, ये किसका घर है? ये घर है मार्शियल मेन का, यानी कि सैनिकों का। यानी कि यहाँ पर जितने भी लोग आपको दिखेंगे वो आर्मी मैन हैं, आर्मी के लोग हैं, आर्मी के लोग यहाँ पर रहते हैं। बहुत सुंदर सुंदर सी महिलाएं रहती हैं, और तो और यहाँ पे जंगली जानवर भी आपको बहुत देखने को मिलेंगे। तो यानी कि हमें पहले पैराग्राफ के अंदर ही लोकेश अब्रोल बता रहे हैं कि भाई देखो, जिस चैप्टर के बारे में तुम पढ़ने वाले हो, जिस जगह के बारे में तुम पढ़ने वाले हो, कूर्ग, एक तो वो कहाँ पे है, वो मैसूर और मैंगलोर के बीच में है और बहुत ही सुंदर है। मतलब यहीं से पढ़कर इतना मन कर रहा है जाने का कि स्वर्ग का एक टुकड़ा बोल रहे हैं, मतलब बहुत ही सुंदर होगा। It must have been very pretty, बहुत ही प्रिटी रहा होगा, बहुत ही सुंदर सी जगह है ये। और मतलब इसका कंपैरिजन भी हेवन के साथ हो रहा है कि स्वर्ग का एक टुकड़ा, ठीक है, जो आ गया है यहाँ पर भगवान के राज्य में से कहीं से छूटकर, है ना, धीरे धीरे खिसकता खिसकता यहाँ पर आ गया हमारी पृथ्वी पर। और क्या है, और ये जगह ऐसी है कि आसपास पहाड़ी पहाड़ हैं और यहाँ पर रहते हैं आर्मी वाले लोग, सुंदर सुंदर औरतें और जंगली जानवर। इसके बाद जो है लोकेश अब्रोल बता रहे हैं कि भाई देखो कूर्ग, इसका एक और नाम है कोडगु। क्या बोलते हैं? कोडगु, इस नाम से भी इसको जाना जाता है। तो आपको ना मैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज बच्चे बताना चाहती हूँ कि कंफ्यूजन किस तरीके से क्रिएट होता है लाइफ में। कंफ्यूजन इस तरीके से क्रिएट होता है कि हम लोगों ने तो कूर्ग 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 करके पढ़ रखा है, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन कई बार ना वो कैसे घुमाकर बच्चे को कंफ्यूज कैसे करेंगे, वो कोडगु नाम का इस्तेमाल कर लेंगे। अब बच्चे को कोडगु जो है, हम लोग ना इस नाम पे ध्यान ही नहीं देते हैं। जब हम इस नाम पे ध्यान नहीं देते हैं तो हम सोचते हैं कि ये कोडगु कौन सी जगह के बारे में बात हो रही है। तो जब क्वेश्चन पेपर में कोडगु नाम लिख करके आ जाएगा ना, तो आप हो जाओगे कंफ्यूज कि यार ये कौन सा चैप्टर है, ये कौन सी जगह है, इस बारे में तो पढ़ा ही नहीं। तो बेटा यहाँ पे ये कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए। कूर्ग का ही दूसरा नाम कोडगु है, तो अगर क्वेश्चन कूर्ग नाम से आए तो भी समझ जाइएगा, कोडगु नाम से आए तो भी समझ जाना कि कूर्ग की बात हो रही है, ठीक है। तो वो आगे बता रहे कि कूर्ग या कोडगु ये सबसे कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। और एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, मसाले और कॉफी यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। मतलब बहुत ही सुंदर से क्या देखने को मिल जाएंगे, खूब सारे सुंदर सुंदर तुमको जंगल देखने को मिल जाएंगे, तुम्हें यहाँ पे मसाले ही मसाले देखने को मिलेंगे। And my most favourite thing आपको यहाँ देखने को मिलेगी खूब सारी कॉफी। मतलब ये जगह है ही कॉफी के लिए फेमस। यहाँ पे सबसे ज्यादा जो उत्पादन होता है, जो प्रोडक्शन होता है, वो है यहाँ पर कॉफी की खेती बहुत ज्यादा होती है। मतलब यहां से ही हमें समझ में आ रहा है कि अगर ये चीजें, अगर ये पूरी जगह कॉफी की खेती के लिए फेमस है, मसालों के लिए फेमस है और अपने रेन फॉरेस्ट के लिए अगर ये जगह फेमस है, तो यानी कि कितनी हरी भरी जगह होगी।
मतलब यहाँ पे जाहिर सी बात है कितनी हरी भरी जगह होगी। यहाँ जंगलों के लिए फेमस जगह है, कॉफी की भी क्या, कॉफी के भी प्लांटेशन। तो जाहिर सी बात है ये सारी चीजें तो पौधों, पेड़ पौधों पे उगती है, यानी कि खूब हरी भरी जगह होने वाली है। तो ऐसे इमेजिन करना, ठीक है, मैं बोल रही हूँ आप लोगों को कि हम जब चैप्टर पढ़ेंगे ना तो ऐसा फील आएगा जैसे हम सच में कूर्ग घूम रहे हैं। तो इमेजिन करोगे मतलब हम एक जगह पर जा चुके हैं जो कि फेमस किस चीज के लिए, अपने आसपास जंगल ही जंगल है, और हमें बता चुके हैं लोकेश अब्रोल की वो कैसी जगह है, वो पहाड़ों से घिरी हुई है, हिल से घिरी घिरी हुई है, सुंदर सुंदर औरतें रहती हैं वहां पर, बहुत सारे आपको जानवर देखने को मिलेंगे, जंगली जानवर देखने को मिलेंगे, आर्मी के लोग रहते हैं। ऊपर से उसका दूसरा नाम क्या है, कोडगु, और वो छोटी सी जगह है, कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। और तो और वो बोल रहे हैं कि भाई आसपास आपको क्या है, ये घर है कॉफी का, ये घर है मसालों का, और ये घर है किस चीज का, एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, यानी कि सदाबहार हमेशा, ठीक है, रेन फॉरेस्ट का। अब वो बोल रहे हैं कि जो रेन फॉरेस्ट है यहाँ पे सबसे important part thirty percent of this district, यानी कि अगर ये डिस्ट्रिक्ट इतना बड़ा है बेटा तो उसका थर्टी परसेंट किससे घिरा पड़ा है, थर्टी परसेंट तो केवल रेन फॉरेस्ट ही है, यानी कि ये वैसे भी छोटी सी जगह है, लिखा हुआ है यहाँ पे कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है और उसका भी तीस प्रतिशत एरिया तो केवल जंगलों से भरा पड़ा है। यानी कि कितनी ग्रीनरी होगी, वहां की हवा कितनी ताजी होगी, सोचकर ही लगता है कि भाई रेन फॉरेस्ट ही रेन फॉरेस्ट, यानी कि जंगली जानवर भी खूब सारे होंगे, यानी कि हरी हरी भरी हरियाली भी खूब सारी देखने को मिलेगी, हवा कितनी ताजी होगी। तो जाहिर सी बात है, मेरे को तो यही पढ़कर समझ में आ रहा है कि लोकेश अब्रोल सही कह रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं क्या है, ये स्वर्ग का टुकड़ा ही है जहां पे इतनी ग्रीनरी है, थर्टी परसेंट। सो इस अमाउंट को मत भूलिएगा बेटा कि ये कितना परसेंट है, कितना परसेंट एरिया कूर्ग का या कोडगु का, कोडगु का कितना परसेंट एरिया कवर्ड है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से, थर्टी परसेंट एरिया कोडगु का, यानी कि कोडगु कौन, कूर्ग का थर्टी परसेंट एरिया जो है वो कवर्ड है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से, ठीक है। अब वो बोल रहे हैं कि यहां पर ना वैसे तो मानसून के टाइम पे सबसे ज्यादा बारिश होती है, मतलब देखो जाहिर सी बात है रेन फॉरेस्ट यानी कि बारिश तो होगी और सदाबहार एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है, कॉफी के प्लांटेशन हैं, मसाले, इन तीन चीजों के लिए कूर्ग जाना जाता है। अब यहाँ पे थर्टी परसेंट एरिया भी जंगलों से भरा पड़ा है, यानी कि एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से। तो जब यहाँ बारिश होती है ना, जब यहाँ बरसात का मौसम होता है, जब मानसून आता है यहाँ पर, तो खूब बारिश होती है। तो यहाँ पर ना जो लोग हैं जो घूमने फिरने आते हैं वो इतना नहीं आते कि क्योंकि भाई अब बरसात के मौसम में कोई कैसे ही बाहर घूम पाएगा। यहाँ घूमने का जो असली सीजन है वो है सितंबर से लेकर के मार्च का। सो, यहाँ पर जो भर भर के लोगों की विजिटर्स की भीड़ आती है ना, लोग अपने घर से भर भर के आ जाते हैं कि चलो भाई सुंदर सी जगह कूर्ग घूमने जाएंगे। वो किस मौसम में घूमने आते हैं? सितंबर के महीने से लेकर के मार्च के महीने में आपको यहाँ पर बहुत सारे लोगों की भीड़ दिखेगी। तो सबसे ज्यादा लोग, सबसे ज्यादा जो है भर भर के विजिटर्स किस महीने में आते हैं? सितंबर एंड मार्च, ठीक है, सितंबर से मार्च के महीने में सबसे ज्यादा आपको यहाँ पर भीड़ देखने को मिलेगी, ठीक है बेटा। तो अभी हमने इस पूरे दो स्लाइड्स के अंदर, पिछले वाले पेज पर और इस वाले पेज पे हमने बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ ली हैं। क्या पढ़ ली हैं, जल्दी से क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहली चीज ये कि कूर्ग तीन चीजों के लिए फेमस है। किसके लिए? कॉफी सबसे पहली बात, दूसरा अपने एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट और तीसरा अपने मसाले। ठीक है, फिर हमने देखा कूर्ग कहां पे स्थित है, किधर सिचुएटेड है, मैसूर और मैंगलोर के बीच में है। और हमारे लोकेश अब्रोल एक एक्स्ट्रा बात हमें बता रहे हैं कि इतनी सुंदर जगह है, मानो कि भगवान के राज्य में से एक छोटा सा स्वर्ग का टुकड़ा बहते बहते आ गया है जमीन पर, इतनी सुंदर भी है। फिर वो बोल रहे हैं कि थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट जो इस और ये सबसे, हाँ एक और चीज के सबसे कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है और उसका भी thirty percent area evergreen rain forest से भरा हुआ है। मॉनसून के टाइम पर यहां पर ज्यादा लोग नहीं आते क्योंकि बहुत बारिश होती है। लोग कब आते हैं यहां पर? लोग आते हैं सितंबर से मार्च के महीने के बीच में। ये सबसे सुहाना मौसम होता है, यहाँ पे भर भर के लोग आते हैं घूमने के लिए कूर्ग। ठीक है, सभी को इतना समझ में आ गया है, हमें लोकेशन पता चल चुकी है कूर्ग की, हमें यहाँ की सबसे ज्यादा अच्छे फीचर्स पता चल चुके हैं कि ये जगह जानी किस लिए जाती है, ये जगह फेमस किस लिए है, ये हमें पता चल गया है। क्लियर है? चलो तो अब मैं आपका एक छोटा सा टेस्ट ले सकती हूँ, ले सकते हैं? अच्छे से आंसर करोगे? चलो, so time for your knowledge test guys. और सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सो वेयर इज कूर्ग? अभी अभी मैंने बताया कूर्ग कहां पर है, कोडगु, कूर्ग या कोडगु कुछ भी कह लो, दोनों नाम से जाना चाहता है। ये कहां पर है? चलिए जल्दी से कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताओ ये जगह कहां पर है। अभी अभी हमने पढ़ा है तो इतनी जल्दी तो दिमाग से नहीं निकलना चाहिए, है ना। चलो डन है, खत्म। क्वेश्चन नंबर वन, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। The main crop of Coorg क्या है? सबसे मेन क्रॉप कूर्ग की, अब भी मैंने बताया था, हिंट भी दे देती हूं एक, मेरी फेवरेट चीज है और कहीं ना कहीं शायद बहुत से बच्चे अभी कमेंट सेक्शन में बता चुके होंगे, उनकी भी फेवरेट चीज है। क्या है मेन क्रॉप ऑफ कूर्ग? जल्दी से आंसर करो। ठीक है, हो गया, कर लिया, डन है, चेक कर लेते हैं आंसर्स। सो कहाँ है भाई कूर्ग, कहाँ स्थित है? मैसूर और मैंगलोर के बीच में है ना, कर्नाटका की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट, लिख दो यहां पर आंसर में, कहाँ है? मैसूर और मैंगलोर के बीच में कर्नाटका की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है। सिंपल, खत्म कहानी। चलो, और यहाँ का मेन क्रॉप क्या है? अभी तो बताया था, कॉफी। कॉफी भाई, कॉफी लवर्स सारे के सारे आ चुके होंगे कमेंट सेक्शन के अंदर, ma'am coffee, ma'am coffee, ma'am coffee. हाँ, तो भूलना नहीं है, हमारे भारत में सबसे अच्छी एरिया जहां पे सबसे अच्छी कॉफी मिलती हो वो कूर्ग में मिलती है, क्योंकि ये जगह है ही उसके लिए फेमस। और यहाँ पर बोलते हैं कि पता है यहाँ की जो हवाएं हैं ना, हवा में भी आपको कॉफी की महक आएगी, और कॉफी की खुशबू तो वैसे ही इतनी सुंदर और इतनी प्यारी, सुंदर तो कहाँ ही, प्यारी बहुत होती है। मतलब कॉफी के अलग ही नशे होते हैं कि आप कॉफी सूंघो तो मन करता है वाओ, मतलब Such a nice smell. So coffee की खुशबू तो बहुत ही अलग होती है और यहाँ की हवा भी महकती है कॉफी की खुशबू से ही, ठीक है। सो हमने इसकी लोकेशन के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में पढ़ लिया है। अब आगे जब आप चैप्टर पढ़ते हो ना, तो लोकेश अब्रोल यहाँ पर बता रहे हैं कूर्ग की हिस्ट्री, कि यहाँ पर कूर्ग का इतिहास कहाँ से है, कूर्ग में रहने वाले लोगों का क्या इतिहास है। तो अब हमें आगे जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो यहाँ का इतिहास पढ़ने को मिलता है। तो वो बता रहे हैं कि देखो, तो फियर्सली इंडिपेंडेंट यानी कि बहुत ज्यादा आत्मनिर्भर लोग जो हैं, फियर्सली यानी कि कट्टर तौर पे, बहुत तगड़े तौर पे जो इंडिपेंडेंट, मतलब कि किसी पे भरोसा नहीं, भरोसा तो करते हैं, इंडिपेंडेंट का मतलब है कि किसी पे निर्भर नहीं होते कि भाई हमारे लिए कोई और कर दे, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, भाई आत्मनिर्भर इंसान है यहाँ के। तो जितने भी यहाँ के बहुत तगड़े तौर पे आत्मनिर्भर लोग हैं ना, वो सारे के सारे माने जाते हैं कि इनका कोई ना कोई रिश्ता है किससे, ग्रीक या अरबिक लोगों के साथ। माना जाता है कि उनके क्या हैं, ये उनके वंशज हैं, ग्रीक और अरबिक लोगों के वंशज हैं ये कूर्ग के लोग, ठीक है, कूर्गी पीपल, कूर्गी, ठीक है, कूर्गी लोग जो हैं, जो कूर्ग में रहने वाले लोग हैं, वो बहुत ही बढ़िया तरीके से क्या हैं, आत्मनिर्भर, किसी पे निर्भर नहीं होते, अपना काम अपना स्वयं करने वाले इंडिपेंडेंट लोग जो हैं ये, इनको बोलते हैं कि इनका इतिहास कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है ग्रीक लोगों के साथ या फिर अरबिक लोगों के साथ। अब क्यों कहते हैं ऐसा, इसके पीछे एक कहानी है। अब इस कहानी को ध्यान से समझना, क्योंकि अगर आपने इस कहानी को ध्यान से समझ लिया तो आप ना इन इस जगह का कहीं ना कहीं कल्चर समझ जाओगे और आप इस जगह का कहीं ना कहीं इस जगह के लोगों को समझ जाओगे, बहुत सी चीजें समझ में आएंगी। और साथ ही साथ एग्जाम के लिए भी बहुत जरूरी है, क्योंकि क्वेश्चन यहां से भर भर के आ जाता है, सीधा सीधा पूरी कहानी पूछ लेते हैं कि कैसे साबित करके दिखाओ कि कैसे यहाँ के लोगों का कहा जाता है कि कोई रिश्ता है अरबिक लोगों के साथ या ग्रीक लोगों के साथ। तो इसके पीछे की कहानी है। ऐसा इसलिए कहते हैं, मतलब कि कूर्ग के लोगों का, कूर्गी लोगों का जो है कहीं ना कहीं कोई पुराना रिश्ता है अरबिक या ग्रीक लोगों के साथ, इस ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पुराने जमाने में ना एक कहानी है कि क्या हुआ था, अलेक्जेंडर की जो एक आर्मी थी, अलेक्जेंडर की सेना का आधा हिस्सा, कुछ अलेक्जेंडर की सेना जो थी ना, वो क्या कर रहे थे, वो चलते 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 ऐसे कहीं गुजर, मतलब अलेक्जेंडर की सेना कहीं जा रही थी और वो चलते चलते क्या हुआ, वो साउथ आ गई, यानी कि कूर्ग की तरफ चलते चलते अलेक्जेंडर की सेना, ठीक है, सिकंदर, उनकी सेना आ गई और वहां आकर के वो सेटल हो गई। और क्या हुआ, फिर उनके लिए ना वापस लौटना मुश्किल हो गया। कहानी है ये एक, यहाँ के लोग मानते हैं, ऐसी कहानी है कि अलेक्जेंडर की सेना जो थी उसका एक हिस्सा, कुछ लोग अलेक्जेंडर की सेना के कुछ लोग ऐसे चलते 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 चलते, है ना, तट के किनारे किनारे, तट के किनारे किनारे चलते चलते कूर्ग में आकर के रुक गए और कूर्ग में आकर के रुक गए, वहीं सेटल हो गए। फिर उनके लिए वापस लौटना क्या हो गया, उनके लिए वापस लौटना हो गया बहुत ही ज्यादा मुश्किल। तो उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने ना वहां के लोकल लोगों से कर ली शादी, ठीक है, सिकंदर की, अलेक्जेंडर की जो सेना थी, ठीक है, दोबारा से समझ लो कहानी क्या है, ध्यान से सुनना। अलेक्जेंडर की जो सेना थी, उसकी सेना के कुछ लोग हमारे तट के, हमारे कोस्टल एरिया के सहारे सहारे किनारे किनारे चलते चलते आए कूर्ग में। कूर्ग में आकर वो रुक गए, कूर्ग में आकर रुक गए तो फिर ना ऐसा मतलब माहौल हो गया कि उनके लिए वापस जाना मुश्किल हो गया। तो उन्होंने ना वहीं पे अपनी जिंदगी शुरू कर ली और कूर्ग के जो आसपास के लोग थे उन्हीं से शादी वादी कर ली, उन्हीं से शादी करके वो लोग वहीं पर सेटल हो गए। और ये चीज ना, ये चीज पता है क्या, ये चीज उनके कल्चर में भी दिखती है कि कूर्ग के लोगों का जो कल्चर है, उनका जो मार्शियल ट्रेडिशंस हैं, है ना, उनके जो रीति रिवाज हैं, उनके रीति रिवाजों में, उनके शादी ब्याह करने के जो आ, क्या होते हैं, जो रीति रिवाज हैं, उनका रिलीजियस धार्मिक रीति रिवाजों में, मतलब हर चीजों में ना कहीं ना कहीं झलक आती है इस बात की, ठीक है। क्योंकि वो हिंदू, जो हमारा असलियत में जो हमारा हिंदू धर्म कहता है ना कि पूजा के रीति रिवाजों में कुछ ऐसा होना चाहिए, धार्मिक रीति रिवाजों में ये करते हैं हिंदू लोग, तो वो जो मेन स्ट्रीम जो आ, हर तरफ हमें दिखने को मिलता है कि हम लोग शादियां होती हैं तो अलग हिंदू धर्म के हिसाब से शादियां अलग तरीके से होती हैं, हर तरफ आप चले जाओगे तो अधिकतर हिंदू धर्म के हिसाब से एक तरीके की होती ना, हम देखते हैं शादियां हो रही होती हैं, उनके धार्मिक जो रीति रिवाज हैं वो भी अलग होते हैं, लेकिन यहाँ आपको अलग देखने को मिलेगा। तो ये इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इसके पीछे का माना जाता है कि भाई इनका ना कहीं ना कहीं क्या है, इनका रिलेशन ही कहीं ना कहीं किसके साथ है, इसलिए मानते हैं, इसलिए मानते हैं कि भाई ये जो कूर्गी लोग हैं ना, इनका एक तो रीति रिवाज अलग है, इनके धार्मिक रीति रिवाज अलग है, इनके मार्शल आर्मी से रिलेटेड रीति रिवाज अलग है, इनका कोई भी काम करने का रीति रिवाज अलग है, ठीक है, ऊपर से ऊपर इनके शादी शादी वगैरह के रीति रिवाज अलग है। तो ये जो रीति रिवाज इतने ज्यादा अलग है ना, जैसे असल में हिंदू धर्म में होते नहीं है, उससे बहुत अलग है। तो ये इस वजह से भी हमें समझ में आता है कि यार इनका कहीं ना कहीं जो रिलेशन है वो ग्रीक लोगों के साथ है, वो अरब के लोगों के साथ है, क्योंकि कहानी भी मानी जाती है कि भाई एक बार ही सिकंदर की जो या अलेक्जेंडर की जो आर्मी थी उसके कुछ लोग धीरे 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 ऐसे चलते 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 आ गए कूर्ग में, रुक गए, फिर वहीं पे सेटल हो गए, उनके लिए वापस जाना भी मुश्किल हो गया, तो उन्होंने वहीं पे आपस में शादी कर ली। तो जाहिर सी बात है बेटा, जब कुछ लोग, कुछ नए लोग आकर के वहां पे रुके तो उनका बहुत सा कल्चर जो है उसका प्रभाव पड़ा होगा कूर्ग के लोगों के ऊपर, है ना। अब भाई हमारे ऊपर जब किसने राज किया था, हमारे ऊपर जब अंग्रेजों ने राज किया तो हमारे ऊपर भी तो काफी प्रभाव पड़ा। हमारे बीच में, भारतीयों के बीच में जब अंग्रेज आकर के रुके तो हम लोगों ने भी उनसे बहुत सी चीजें सीखी, उन लोगों ने भी हमसे बहुत सी चीजें सीखी, हमारे ऊपर भी उनका बहुत ही इन्फ्लुएंस रहा, उनके ऊपर हमारा इन्फ्लुएंस रहा। तो जब हम अलग लोगों के साथ रहते हैं ना तो कहीं ना कहीं हम उनकी चीजें अपना लेते हैं, वो हमारी चीजें अपना लेते हैं। तो कुछ ऐसा ही कूर्ग के लोगों के साथ हुआ कि जब क्या हुआ, जब अलेक्जेंडर की आर्मी आई और वो वहां रह गई और उनकी शादी वगैरह भी हो गई, वहीं पे उन्होंने शादी कर ली, तो उनका क्या हुआ, उन्होंने हमारे कूर्गी लोगों ने कहीं ना कहीं उनके रीति रिवाजों को अपना लिया और वो रीति रिवाजों के स्टाइल में जैसे उनके रीति रिवाज हैं उसमें दिखता भी है कि हिंदू धर्म के हिसाब से काफी अलग रीति रिवाज हैं उनके, है ना। तो ये चीज भी है। और सबसे बड़ी चीज जो इस चीज का प्रूफ है कि भाई इनका कहीं ना कहीं रिलेशन अरब के लोगों के साथ है, ग्रीक लोगों के साथ है, इसका सबसे बड़ा प्रूफ है इनकी ड्रेस। इससे काफी पता चलता है कि इनका कहीं ना कहीं दूर का नाता है अरब के लोगों के साथ या ग्रीक लोगों के साथ। अब वो ड्रेस क्या है, देखो, the theory of Arab origin draws support. अब ये जो थ्योरी है ना, ये जो आ, कहानी है कि कहीं ना कहीं इनका नाता किन के साथ जुड़ता है, कहीं ना कहीं इनका नाता जुड़ता है अरब या ग्रीक के साथ, ये इसलिए भी इतनी ज्यादा क्या है, ये इसलिए भी इतनी ज्यादा फेमस है क्योंकि इनकी ड्रेस जो है, अब वो ड्रेस कैसी है, ये जो इतना लंबा सा ब्लैक कलर का कोट है, ठीक है, उसके ऊपर इन्होंने ये बेल्ट बांधी हुई है, है ना, और ये बेल्ट कैसी है, एम्ब्रॉयडर्ड, ठीक है, कढ़ाई हो रखी है इसके ऊपर। सो ये जो ब्लैक कलर का इतना बड़ा सा कोट है, इसके ऊपर रेड कलर की जो बेल्ट है, ये सेम जो है ना, ये क्या है, इसको यहां पर कोडवू लोग पहनते हैं, ठीक है, कूर्ग के लोगों को कोडवूज भी बोलते हैं। सो कूर्ग में रहने वाले लोगों को कोडवूज भी बोलते हैं, ठीक है, इतना याद रखिएगा बेटा, ये फिर से इंपॉर्टेंट चीज है, एग्जाम के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो यहां पर the theory of Arab origin draws support from the long black coat with an embroidered waist belt. जो लंबा सा ब्लैक कलर का कोट ये लोग जो पहनते हैं और उसके साथ ये ब्लैक कलर के कोट के ऊपर ये जो लाल से रंग का इन्होंने, इन अंकल ने पहन रखा है ना एक वेस्ट बेल्ट, है ना, कमर के ऊपर ये जो बेल्ट सी बांध रखी है ये, तो ये पूरी जो ड्रेस है ब्लैक कोट और ये जो अपनी कमर पे बेल्ट बांध रखी है, ये पूरी ड्रेस पहनी जाती है कोडवो लोगों के द्वारा। कोडवो लोग कौन है? कोडवो लोग, लोग हैं कोडगु। कोडगु यानी कि क्या, जल्दी से बताओ, कोडगु यानी कि क्या? टेस्ट ले लेते हैं तुम्हारा। अभी बताया था ना, कूर्ग का दूसरा नाम है कोडवु, कूर्ग का दूसरा नाम है कोडगु। तो यहाँ के कूर्गी बोल लो या फिर कोडवु बोल लो, ठीक है। अब कूर्ग के दो दो नाम है, है ना, कूर्ग और कोडगु। तो यहाँ के लोगों को कूर्गी या कोडवु पीपल कहते हैं, सो इसको ध्यान रखना। तो ये ड्रेस जो कोडवु के लोग यानी कि कूर्ग के लोग जो पहनते हैं, इसको ये लोग बोलते हैं कुपिया। इस ड्रेस का नाम क्या रखा है? इस ड्रेस का नाम रखा हुआ है कुपिया, K U P P I A. बेटा इसको ध्यान देना, ये है बहुत इंपॉर्टेंट, ये इनके कल्चर, ये इनके ट्रेडिशन के बारे में हमें बता रहा है। पूरा पूरा पैराग्राफ, ये पूरी पूरी कहानी जो मैं आपको बता रही हूं, ये सबसे ज्यादा वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। अगर इस चैप्टर से कुछ ये कूर्ग वाले पूरे के पूरे टेक्स्ट टेक्स्ट टू से अगर कोई क्वेश्चन आने का चांस है तो सबसे ज्यादा इस क्वेश्चन आने के चांसेस हैं।
अगर कोई क्वेश्चन आ सकता है इस वाले टॉपिक से तो ये सबसे ज्यादा है कि यही क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये पूरी कहानी के भाई आप बता दीजिए जरा कि किस प्रकार आप ये मान के कहते हो कि भाई इन लोगों का रिश्ता कुछ ना कुछ अरब या ग्रीक लोगों के साथ है। तो आपको पूरी कहानी बतानी पड़ेगी कि पहला तो इसलिए हम बोलते हैं क्योंकि क्या है, क्योंकि ना यहाँ पे कहानी मानी जाती है कि अलेक्जेंडर की कुछ आर्मी के आ, कुछ लोग जो आए कोस्टल एरिया से यहाँ आकर के रुक गए और यहाँ आकर के सेटल हो गए, उनके लिए जाना हो गया मुश्किल, तो उन्होंने यहीं पर क्या कर ली, लोगों से, लोकल लोगों से शादी कर ली। अब लोकल लोगों के काम करने के रीति रिवाज जो है, जैसे कि शादी, जैसे कि कोई फंक्शन, धार्मिक रीति रिवाजों में पता चलता है क्योंकि उनके रीति रिवाज असलियत में हिंदू धर्म के हिसाब से बहुत अलग है। दूसरा प्रूफ यहां से भी मिलता है कि इनके द्वारा पहने जाने वाली एक ड्रेस, तो कोडवू लोग यानी कि कूर्गी पीपल को ही कोडवू बोलते हैं। ये लोग एक स्पेशल प्रकार की ड्रेस पहनते हैं जो कि ब्लैक कलर का क्या होता है, ब्लैक कलर का ऐसा कोट होता है, उसके ऊपर कमर पे पहनते हैं एक बेल्ट। इसका नाम रखा है इन्होंने कुपिया। और असल में ये सेम ड्रेस जो है ना वो अरब और कर्ड्स के द्वारा पहनी जाती है, उसका नाम उन्होंने रखा है कुफिया। नाम भी लगभग सेम सेम है और सेम ड्रेस जो है वो लोग भी पहनते हैं। तो इससे बहुत ज्यादा क्या है, इससे ना ये जो पूरी कहानी है ना कि कहीं ना कहीं इनका कोई ना कोई जुड़ाव है, कहीं ना कहीं इनका कोई ना कोई लिंक है अरब के साथ, इस कहानी को और ज्यादा क्या मिल जाता है, सपोर्ट। तो इसकी वजह से हम और ज्यादा मानते हैं कि पक्का कुछ ना कुछ तो है, पक्का इनका कोई ना कोई तो क्या है, इनका कोई ना कोई तो पुराना रिश्ता जाता है, कोई ना कोई तो इनके क्या है, कोई ना कोई तो लिंक है इनका ग्रीक लोगों के साथ, कोई ना कोई तो लिंक है इनका अरब के लोगों के साथ। क्योंकि एक अलेक्जेंडर की कहानी भी है और ऊपर से जो पूरी की पूरी ड्रेस है ये अपने आप में सपोर्ट कर देती है कि भाई ड्रेस भी सेम है। वो लोग कुफिया बोलते हैं और कोडगू के जो लोग हैं कोडवू या कूर्गी लोग इसे कुपिया बोलते हैं। तो नाम भी लगभग सेम है, ड्रेस भी सेम है। तो इस वजह से कहते हैं कि इनका इतिहास कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है अरब या ग्रीक के साथ। ये कहानी सभी को समझ में आई। ये कहानी बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ना तुम लोग मतलब जितना मार्क कर सको मार्क कर लो। इस, इस अगर चैप्टर से कुछ आता है तो ये आने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं, क्योंकि this story is very important, ये जरूरी है क्योंकि कूर्ग का पूरा इतिहास यहां से आता है। मतलब वहां के लोग ना सच में बहुत सी जो चीजें हैं उनका करने का तरीका अलग है, ठीक है। हिंदू धर्म में हम जैसे काम करते हैं ना वो बहुत अलग तरीके से करते हैं। तो पूरा जब इसके पीछे देखा जाए ना तो उसके पीछे का रीजन ही ये है, क्योंकि अलेक्जेंडर वाली कहानी भी हुई थी तो हम मानते हैं कि क्योंकि अलेक्जेंडर के लोग आए थे तो उन लोगों का बहुत प्रभाव पड़ा यहाँ के लोगों पे, इस वजह से भी उनका रीति रिवाज अलग है। दूसरा कि कोई ना कोई रिश्ता इनका अरब के साथ भी है, क्योंकि इनकी ड्रेस को देखकर ही पता चल जाता है। सेम ड्रेस अरब और ग्रीक के लोग, ग्रीस के लोग भी पहनते हैं, और वो लोग कुफिया बोलते हैं तो ये लोग कुपिया बोलते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है कि कुपिया क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कुपिया क्या है। ब्लैक कलर का लॉन्ग कोट और एम्ब्रॉयडर्ड बेल्ट, वेस्ट बेल्ट, कमर की बेल्ट, ठीक है।
ये है कुपिया। सो अलग अलग क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं, अगर कहानी अच्छे से पता है तो हर क्वेश्चन का आंसर पता है, ठीक है। सो इसको ध्यान से समझना। अब आगे क्या बात हो रही है, अब आगे जो हमारे राइटर हैं लोकेश अबरोल, अब वो आगे बताते हैं यहाँ की, देखो हिस्ट्री भी हो गई, उन्होंने बता दिया ये जगह की लोकेशन क्या है, वो लोकेशन भी बता चुके हैं, इस जगह, ये जगह फेमस किस लिए है, इसके फीचर्स क्या है, वो फीचर्स भी बता चुके हैं। अब इस जगह की हिस्ट्री क्या है, उन्होंने हिस्ट्री भी बता दी कि यहाँ के लोगों का इतिहास कहाँ से आता है, ठीक है। अब यहाँ के मेन अट्रैक्शंस के बारे में भी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ के कुछ मेन अट्रैक्शंस के भी बारे में हम बात कर लेते हैं। अब यहाँ के बारे में ना, यहाँ की खासियत, ठीक है, यहाँ के लोगों की और यहाँ के पूरे एरिया की खासियत के बारे में हम बात करने वाले हैं। सो लोकेश अबरोल ना यहाँ के लोगों के एक खासियत बताते हैं कि यहाँ के लोग जो है वो अपने आदर सत्कार के लिए बहुत माने जाते हैं। भाई उनका मतलब बहुत ही तारीफ कर रहे हैं यहाँ पर। देखा जाए तो हमारे जो लोकेश अबरोल हैं, जो राइटर हैं, वो तारीफ कर रहे हैं कि भाई कूर्ग के लोग अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए माने जाते हैं। मतलब कोई होता है ना अतिथि देवो भव, कि हमारे घर कोई गेस्ट आया है तो उसका पूरा ध्यान रखना, आदर सत्कार करना लोगों का, है ना, सो उसको हॉस्पिटैलिटी बोलते हैं। तो कह रहे हैं कूर्ग के लोगों में ये खासियत कूट कूट के भरी है, बहुत अच्छे से माना जाता है। दूसरी वो तारीफ कर रहे हैं उन लोगों की कि भाई खास बात कूर्ग के लोगों की ये है कि कूर्ग के लोग जो है ना वो बहुत ज्यादा कैसे हैं, वो अपने साहस के लिए बहुत माने जाते हैं। मतलब कूर्ग के लोग एक मौका नहीं छोड़ते हैं अपने भाइयों की, अपने पिताओं की, ठीक है, अपने लोगों की साहस की कहानी सुनाने का। जब भी उनको मौका मिलता है तो वो हमेशा कहानियां सुनाते हैं, वो पुरानी कहानियां उनके साहस की, है ना। यहाँ देखो टेल्स ऑफ वैलर, वैलर का मतलब है साहस, ब्रेवरी, ठीक है, जो कि रिलेटेड है उनके बेटों से, उनके पिताओं से। तो यानी कि यहां पर ना, और एक और चीज यहां पर बताते कि कूर्ग के लोग वहां पर आपको, और ये फैक्ट है बेटा, कूर्ग की जो आर्मी रेजिमेंट है ना वो सबसे ज्यादा सम्मानित और सबसे ज्यादा डेकोरेटेड है, सबसे ज्यादा सम्मानित है। दूसरी बात कि मतलब यहाँ के लोग जो है ना, आपको हर घर में, हर घर में आपको एक इंसान आर्मी में मिल जाएगा। हर घर में आपको या तो जो लड़का है, ठीक है, बेटा है, या जो पिता है, वो आपको आर्मी के मिल जाएंगे। मतलब यहाँ के लोग जो है ना अधिकतर कहाँ जाते हैं, यहाँ के लोग, मतलब आप कह सकते हो ये जो जन्म, ये जो भूमि है ना, ये पैदा ही किनको करती है, ये पैदा ही जवानों को करती है। यहाँ से जो लोग हैं वो निकल, इनकी खास बात है लोगों की सबसे ज्यादा, मतलब अभी तक हमने कूर्ग की खास बात देखी कि कूर्ग कहाँ है, उस, उस जगह की खासियत क्या है, उस जगह का इतिहास क्या है। लेकिन अब यहाँ के लोगों की बात करें तो यहाँ के लोग एक तो अपने अतिथि देवो भव, मतलब इसमें मानते हैं, लोगों का बहुत ध्यान रखते हैं, आदर सत्कार करते हैं। दूसरा साहसी बहुत है, दे आर वेरी ब्रेव. हर घर में आपको एक जवान, एक सैनिक मिल जाएगा भाई, या तो पिता या तो फिर जो है बेटा, ठीक है। साहसी कहानियां हैं हर घर में, हर एक इंसान के पास, अपने बेटों की या अपने पिताओं की, ठीक है। दूसरी चीज यहां पर देखो कि Coorg regiment is one of the most decorated in Indian army. Indian army में भारत की जितनी भी हमारी पूरी सेना है उसमें सबसे ज्यादा सम्मानित जो टुकड़ी है वो है कूर्ग की।
कूर्ग की आर्मी, कूर्ग रेजिमेंट जो है, यानी कि भारत की सेना की जितनी भी अलग अलग टुकड़ियां होती हैं, हर एक एरिया के अलग अलग रेजिमेंट्स होते हैं, कूर्ग रेजिमेंट सबसे ज्यादा सम्मानित है भाई, सबसे ज्यादा इज्जत, सबसे ज्यादा सम्मान इस रेजिमेंट का किया जाता है। तो अपने आप ही हमें पता चल रहा है कि इन लोगों के अंदर कैसा है, हाउस द जोश वेरी हाई। यहाँ के लोगों में जोश अपने भारत को लेकर के, अपने देश को लेकर के, आर्मी को लेकर के बहुत ज्यादा है, बहुत तगड़ा है। क्योंकि यहाँ के अलग ही इस पूरी टुकड़ी को इंडियन आर्मी में सबसे बेस्ट और सबसे वन ऑफ द बेस्ट कि मतलब जितने भी हमारी पूरी इंडियन आर्मी है उसमें से सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग कह लो और सबसे ज्यादा सम्मानित जो टुकड़ी है वो कूर्ग की है, Coorg regiment, most decorated. Decorated यानी कि होता नहीं है स्टार्स लग जाते हैं कंधों पे, यानी कि भाई आपने बहुत कुछ महान काम करे हैं, बहुत ही साहस दिखाया है, यानी कि आप सबसे ज्यादा सम्मानित हो, आपको सम्मान बहुत मिला, आपने काम बहुत अच्छा किया। सो सबसे ज्यादा कूर्ग रेजिमेंट में आपको वीर जवान देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरी वो बोल रहे हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है, ठीक है, वो कह रहे हैं कि तो सबसे पहला जो first chief of the Indian army, हमारी इंडियन आर्मी के जो सबसे पहले चीफ थे ना, जिनका नाम था जनरल केरियापा, वो भी एक कूर्गी ही थे। तो यहीं से हमें पता चलता है इन लोगों के बारे में यहाँ के। सो ये पूरा जो पैराग्राफ है बेटा, उनको इस पूरे पैराग्राफ में लोकेश अब्रोल हमें यहाँ के लोगों के बारे में बता रहे हैं कि यहाँ के लोग कितने जोशीले हैं, यहाँ के लोग कितने ज्यादा अपने, मतलब आप कह सकते हो कि कितने ज्यादा उनके अंदर कितना जोश है, कितने ज्यादा पेट्रियाटिक है, देशभक्त है। यहाँ की, यहाँ के आर्मी जो है, मतलब इधर के रेजिमेंट के जितने भी लोग हैं, कूर्गी रेजिमेंट जो है वो वैसे भी इंडियन आर्मी में अलग ही उसको सम्मान दिया जाता है। यहाँ के अधिकतर लोग जो हैं उन सभी हर घर में आपको जो है एक इंसान मिल जाएगा जो आर्मी के अंदर है, है ना। तो यहाँ के लोगों की खासियत बता रहे हैं वो कि यहाँ के लोग कितने अच्छे हैं। और दूसरी बात वो बोल रहे हैं कि हमारे पूरा मतलब इससे इस लाइन से अपने आप समझ जाओगे आपकी यहाँ के लोग जो हैं वो कितना ज्यादा कैसे हैं, देशभक्त हैं। कि हमारी पूरी इंडियन आर्मी का जो सबसे पहला चीफ था जिनका नाम था जनरल केरियापा, वो खुद एक कूर्गी थे। तो यानी कि कूर्ग से जितने भी लोग निकलते हैं, आप कह सकते हो कि ये जो भूमि है, जो ये जो जमीन है, ये किनको पैदा करती है, जवानों को, ठीक है। अब देखो, और सबसे खास बात बोल रहे हैं कि कोडवू जो है, कोडवूस कौन, दोबारा से मैं बता रही हूँ, कूर्गी लोगों का ही नाम है Kodagu. Kodagu are the only people in India, भाई इनको क्या है, fire arms without a licence. पूरे भारत में ना किसी इंसान को ये नहीं दे रखी हमने छूट के आप बिना लाइसेंस के बंदूक रख सकते हो या फिर हथियार रख सकते हो। केवल हमने कोडगु लोगों को, यानी कि कूर्गी लोगों को दे रखी है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें पता चलता है ना, कहीं ना कहीं बेटा हमें क्या पता चलता है, कहीं ना कहीं हमें इन लोगों के ऊपर भरोसा है, कहीं ना कहीं हमें पता है कि भाई यहाँ के लोग जो हैं वो बहुत अलग हैं बाकियों से, यहाँ के जो लोग हैं इनके अंदर का जोश अलग है, इनके अंदर की स्पिरिट अलग है। सिर्फ इन लोगों के पास क्या है, इन लोगों के पास इस चीज की इजाजत है कि ये बिना लाइसेंस के भी हथियार रख सकते हैं। मैंने कहा ना, यहाँ के हर घर में आपको एक मिल जाएगा सैनिक, या तो बेटा या तो पिता, हर घर में सैनिक मिल जाएगा। हर एक इंसान के पास यहाँ पर अपने बेटे की, अपने पिता की कोई साहसी कहानी सुनाने के लिए होती है। तो यहाँ पे हर घर में एक क्या है, हर घर में एक जवान है, हर घर में एक सैनिक है। यहाँ की आर्मी जो है वो अपने आप में फेमस है, क्योंकि वो भारत की पूरी इंडियन, जो इंडियन आर्मी है उसमें सबसे ज्यादा सम्मानित आर्मी कूर्ग की है। ऊपर से ऊपर क्या है, हमारे पूरे इंडियन आर्मी के जो फर्स्ट चीफ थे वो जनरल कैरियप्पा, वो भी कूर्गी थे। और दूसरी बात कि यहीं से हमें समझ में आ जाता है कि भाई जब इतना कुछ किया है तो कोडवू लोगों को ना भारत की सरकार ने बोल रखा है कि आप ना अपने घर में बिना लाइसेंस के भी हथियार रख सकते हो, हमें आप पे भरोसा है कि आप लोग इतना, मतलब इनके अंदर इतना जो है अपने देश के प्रति जोश है। आया समझ में? तो ये पूरा पैराग्राफ जो है ना बच्चे, ये पूरा पैराग्राफ कूर्ग के लोगों के बारे में है, कूर्ग के लोगों की खासियत के बारे में है, कूर्ग के लोगों के बारे में आपको बता रहा है कि वहां के लोग कैसे हैं। सो, अब हमें इतना समझ में, मतलब मेरे तो दिमाग में एक इमेज बन चुकी है, मेरे को लगता है आप लोगों के अंदर भी बहुत जोश आ गया होगा कि वाओ, मतलब मुझे तो कूर्ग जाना है। और जितना भी हम इस चैप्टर के अंदर सुन रहे हैं तो वो पूरा दिमाग में ऐसे घूम रहा है कि इतनी सुंदर जगह मैसूर और मैंगलोर के बीच में, जिसको बोल रहे हैं कि स्वर्ग है, पहाड़ों से घिरी पड़ी है, रेन फॉरेस्ट के लिए फेमस है, मसालों के लिए फेमस है, कॉफी के लिए फेमस है, छोटा, सबसे छोटा है कर्नाटका का डिस्ट्रिक्ट, लेकिन उसमें तीस परसेंट एरिया ग्रीनरी से भरा पड़ा है, क्योंकि तीस परसेंट एरिया कौन कवर कर रहा है, एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट कवर कर रहे हो। ऊपर से मतलब उसका इतिहास इतना अच्छा है, यहाँ के लोगों का कल्चर बहुत अलग है, क्योंकि इतिहास में क्या है, कहीं ना कहीं अलेक्जेंडर की आर्मी से जुड़ा हुआ है इतिहास। दूसरी बात, कहीं ना कहीं इतिहास अरब या ग्रीक लोगों से जुड़ा है, क्योंकि इनके, इनका पूरा कल्चर अलग है, इनका पहनावा अलग है। और पहनावा सेम कैसा है, जो ये कुपिया पहनते हैं, जो ये ड्रेस ब्लैक कलर की और आ, कोट और ये कमर के ऊपर ये जो बेल्ट बांधते हैं, वो सेम कहीं ना कहीं कैसा है जैसा अरब लोग पहनते हैं। अरब उसको कुफिया कहते हैं, ये कुपिया कहते हैं। मतलब जगह अपने आप में इतनी अच्छी, जगह का इतिहास इतना अच्छा, और ऊपर से जगह के जो लोग हैं वो इतने अच्छे, मतलब आर्मी कितना ज्यादा उनका क्या है, कितना ज्यादा उनका लगाव उस चीज से है। तो ये तो अपने आप में एक बहुत ही प्यारी चीज है। मतलब आप वहां जाओगे तो आंखों से तो सुंदरता देखने को मिलेगी ही मिलेगी, आप लोगों को वहां पर लोगों के अंदर भी बहुत ही अच्छा आदर सत्कार, आदर भाव देखने को मिलेगा। ठीक है बच्चे, चलो सो इसके आगे हम बढ़ जाएं। अभी तक सभी को सारी कहानी, पूरा चैप्टर यहां तक क्लियर है। आगे बढ़ जाते हैं हम। अब यहां पर वो बोल रहे हैं कि आपको ना लोग, लोगों के सिवा, इसके इतिहास के सिवा, अब वो बता रहे हैं कि यहां पर ये जगह के और मतलब इस जगह के फीचर्स के बारे में बता रहे हैं कि यहाँ और क्या-क्या देखने को मिलेगा अब आपको। सो अब यहां से शुरू हो रहा है, लोगों के बारे में बता दिया, इतिहास बता दिया, ये जगह कहाँ स्थित है बता दिया, किस चीज के लिए फेमस है बता दिया। अब वो बोल रहे हैं कि अगर आप जाओगे तो आपको यहाँ पे क्या-क्या करने को मिलेगा, यहाँ की सुंदरता के बारे में। तो वो बोल रहे हैं कि देखो सबसे पहली बात, यहाँ पे कावेरी नदी है, ठीक है, जिसको पानी कहाँ से मिलता है, जिसको पानी मिलता है कूर्ग के पहाड़ों और जंगलों में से, यानी कि कूर्ग के पहाड़ों में से और जंगलों में से निकलती आ रही है, बहती आ रही है एक नदी जिसका नाम है कावेरी। सो ये इंपॉर्टेंट है बच्चे, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा क्वेश्चन एमसीक्यू में भी आ सकता है और आपको बोल सकते हैं कूर्ग के ज्योग्राफिकल लोकेशन के बारे में और ज्योग्राफी के बारे में कुछ बताओ, तो आपको पता होना चाहिए कि इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है, कि ये मैसूर और मैंगलोर के बीच में है, कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर कूर्ग के पहाड़ों में से, जंगलों में से बह रही है एक नदी जिसका नाम कावेरी है, ठीक है। और दूसरा क्या बोल रहे हैं वो, वो बोल रहे हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे जानवर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको एक मछली देखने को मिलेगी जो कि ताजे पानी की मछली है, महासीर जिसको बोलते हैं। कौन है? ताजे पानी की मछली महासीर। फिर वो बोल रहे हैं आपको किंगफिशर्स देखने को मिलेंगे यहाँ पे, ये होती है किंगफिशर्स, ठीक है, ऐसी सुंदर सी बर्ड्स। फिर वो बोल रहे हैं आपको गिलहरियां, आपको छोटी छोटी क्यूट सी गिलहरियां देखने को मिलेंगी, स्क्विरल्स, आपको लंगूर देखने को मिलेंगे, ये देखो, आपको एलिफेंट्स देखने को मिलेंगे। और सबसे प्यारी बात पता है क्या, माहौट्स, यानी कि एलिफेंट्स को ना इनके वो होते हैं ना, एलिफेंट्स को चलाने वाले, वो जो इनके साथ रहते हैं, ठीक है, वो इनको नहलाते हुए दिखेंगे, मतलब वो आपको दिख जाएंगे कि वो क्या कर रहे हैं, महावत जिसको हम बोलते हैं, वो क्या कर रहे हैं, जो एलिफेंट्स को क्या करते हैं, जैसे एलिफेंट्स को चलाने वाले, एलिफेंट्स का ध्यान रखने वाले, ठीक है। सो आपको ना इस कावेरी नदी जो है, जो कावेरी नदी कूर्ग के पहाड़ों में से बह रही है, उनके जंगलों में से बह रही है, उस नदी के अंदर, नदी का पानी ताजा पानी होता है, ये पता है ना आप, आप सभी को, नदी का पानी ताजा पानी होता है, वो खारा पानी नहीं होता है। उस पानी के अंदर आपको महासीर नदी मिलेगी देखने को, महासीर मछली मिलेगी आपको देखने को। उसके अलावा किंगफिशर बर्ड्स आपको देखने को मिलेगी, आपको लंगूर देखने को मिलेंगे, आपको गिलहरियां देखने को मिलेगी, और नदी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे कि जो महावत हैं वो क्या कर रहे हैं, वो अपने हाथियों को नहला रहे हैं। मतलब नजारा ही इतना सुंदर होगा, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। उसके अलावा वो बोल रहे हैं कि यहाँ पर करने के लिए बहुत सी चीजें हैं भाई, आप अलग अलग एक्टिविटीज कर रहे हो, मतलब यहाँ पर एक, एक ऐसा इंसान आ जाएगा ना जो अपनी जिंदगी में बहुत ही बोरिंग सा इंसान है, वो बोरिंग इंसान भी यहाँ आकर के एकदम एक्साइटमेंट से भर जाएगा और वो भी बहुत एक्टिव हो जाएगा। मतलब यहाँ पे कोई इंसान आ जाएगा ना, वो जगह इतनी सुंदर है, पहले तो सुंदरता देख करके पागल हो जाएगा, ऊपर से यहाँ पे आपको इतने सारे जानवर देखने को मिलेंगे, यहाँ के लोग इतने अच्छे आपको देखने को मिलेंगे, ऊपर से यहाँ पे करने के लिए बहुत कुछ है। आप यहाँ पे एक्साइटमेंट, एडवेंचर से भर जाओगे, क्योंकि आपको यहाँ पर करने को क्या क्या मिलेगा, आपको कैनोइंग करने को मिलेगी, ये होता है बेटा एक ऐसी नुकीली सी नाव को आप जब चक्कू से ऐसे चलाते हो, फिर आपको रिवर राफ्टिंग करने को मिलेगी, ठीक है, फिर आपको रैपलिंग करने को मिलेगी जिसमें ऐसे रस्सी से लटक करके आप पहाड़ से नीचे उतरते हो, आपको रॉक क्लाइंबिंग करने को मिलेगी, ऐसे लोग होते हैं ना पहाड़ पे चढ़ते हैं, आपको यहाँ पर माउंटेन बाइक करने, बाइकिंग करने को मिलेगी। मतलब अलग अलग एक्टिविटीज है यहाँ पर, मतलब इंसान बोर ही नहीं हो सकता, बल्कि कोई बोरिंग इंसान भी आएगा ना वो भी यहाँ पर एकदम खुश हो जाएगा, बोलेगा वाओ यार यहाँ तो मतलब पूरा पैकेज है, सुंदरता तो सुंदरता, लोग तो लोग अच्छे, इतिहास इतना इंटरेस्टिंग, उसके अलावा यहाँ का, यहाँ पे करने को कितना कुछ है, यहाँ पर जानवर कितने, मतलब आप नेचर के पास आ जाओगे, जानवर इतने सारे देखने को मिलेंगे। सो हर एक चीज है यहाँ पर। और सबसे अच्छी चीज जो यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है, वो आपको बोल रहे हैं कि आप जब क्या करोगे, the climb to Brahmagiri hills bring you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. वो बोल रहे हैं ब्रह्मगिरी हिल पर, ब्रह्मगिरी का जो पहाड़ है, अगर आप उस पर चढ़ करके जाते हो तो उस पहाड़ की चोटी पे जाके आपको जो नज़ारा देखने को मिलेगा, जो क्या है, जो हल्की हल्की धुंध से, हल्के हल्के कोहरे से ऐसे पूरा पेनोरमिक क्या होता है बेटा, ऐसे 360 डिग्री, 360 डिग्री का जो आपको सुंदर व्यू देखने को मिलेगा, मतलब वाओ, सोच करके इतना एक्साइटिंग लग रहा है कि ऐसा कुछ कि भाई आप मतलब ऐसे ब्रह्मगिरी हिल्स को चढ़ने के बाद आप चढ़ के ब्रह्मगिरी पहाड़ों पे चढ़ करके जाओगे, चोटी पे पहुंचोगे, तो वो जो 360 डिग्री आप अपने चारों ओर जब अपनी नजर घुमाओगे, वो जो नजारा है कि पहाड़ हैं वो घिरे हुए हैं धुंध से, कोहरे से, हल्का हल्का बादल आ गए हैं पहाड़ों पर, तो वो जो आपको देखने को मिलेगा वो तो एक अलग ही सुंदरता होगी, ठीक है। फिर वो बोल रहे हैं कि अगर आप थोड़ा सा और आगे जाते हो तो आपको क्या मिलेगा, a walk across the rope bridge, यानी कि रस्सी से बना हुआ एक ब्रिज है, अगर आप उससे चल करके उस पार जाते हो, ठीक है, रस्सी के ब्रिज पे से चल करके उस पार जाते हो to the 64 acre land of Nisargadhama. अगर आप रस्सी का एक ब्रिज बना हुआ है, रस्सी का ब्रिज को पार करके अगर आप दूसरे तरफ जाते हो तो आपको 64 एकड़ का एक लैंड मिलेगा, 64 एकड़ का आपको एक लैंड मिलेगा, एक जमीन है जिसका नाम है निसारगद्धमा। वो अलग ही सुंदर है, अलग ही निसारगद्धमा अलग ही सुंदर है। सो, बच्चे आपको याद रखना पड़ेगा कि अगर आपको वो सुंदर सा व्यू देखना है, 360 डिग्री वाला व्यू देखना है, तो कौन सा पहाड़ चढ़ना पड़ेगा, ब्रह्मगिरी हिल्स। आपको ब्रह्मगिरी हिल्स की चढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी जाकर चोटी पे आप पहुंचोगे, तब आपको वो सुंदर सा 360 डिग्री का व्यू मिलेगा जो बहुत ही सुंदर है, जहां पे ऐसा लगता है भाई पहाड़ों के ऊपर बादल आ गए हैं, अब कोहरा सुंदर। और आप अगर रस्सी का, अब आप देख रहे हो, इमेजिन कर सकते हैं कि हम अभी अभी इमेजिन करके देखो कि हम अभी अभी ऐसे पहाड़ चढ़ के गए हैं, निसारगद्धमा की तरफ जा रहे हैं, तो अभी अभी हमने कौन सा पहाड़ चढ़ा है, हम ब्रह्मगिरी पहाड़ चढ़ के गए हैं, चोटी पे पहुंचे हैं, इतना सुंदर ऐसा प्यारा सा व्यू देखने को मिल रहा है चारों ओर। फिर हमने एक रस्सी का ब्रिज पार किया और उसके बाद हम एक 64 एकड़ लैंड पे आ चुके हैं जिसका नाम है निसारगद्धमा, ठीक है, वो अपने आप में सुंदर है। अब वो बोल रहे हैं कि वहां पर क्या मिलेगा आपको, वहां पे आपको मिलेगा Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. अब वहां जब आप पार करके निसारगद्धमा पहुंचते हो तब आप किस में टकरा जाओगे, तब आप बुद्धिस्ट मॉन्क्स, जैसे हमारे हिंदूज के पंडितों को हम बोलते हैं ना पंडित जी, वैसे उसमें क्या होता है, आ, हम अगर क्रिश्चियनिटी में बात करें उस धर्म में जो संत होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फादर्स, है ना। तो बुद्धिस्ट लोगों के जो संत होते हैं उनको बोला जाता है मॉन्क, जो क्या करते हैं, जो इस तरीके के कुछ कपड़े पहनते हैं संत लोगों को, ठीक है, महात्मा संत ये मान लो, उनको हम मॉन्क बोलते हैं। तो कह रहे हैं जब आप निकल, आप जब उस निसारगद्धमा की ओर जाओगे ना तो आप टकरा जाओगे किनसे, बुद्धिस्ट मॉन्क्स से। और वो कहाँ है, और फिर आपको पता चलेगा कि वहीं पे पास में इंडिया की सबसे बड़ी है ना, इंडियाज लार्जेस्ट तिब्बतन सेटलमेंट, वहां पे इंडिया की सबसे बड़ी तिब्बतन बसावट आपको मिलेगी। कहाँ है? जो कि जो कि बायलकूप के पास में ही है। वो तो फिर प्लस पॉइंट है, मतलब इतना कुछ देखते चले जाओगे, देखते चले जाओगे, वहां पे इतना कुछ है देखने के लिए कि आप थक जाओगे और सुंदरता खत्म नहीं होगी। मतलब अभी तो हमने ब्रह्मगिरी पहाड़ चढ़ा था तो इतना सुंदर व्यू देखने को मिला, फिर हम रस्सी को पार करके पहुंचे तो 64 एकड़ का लैंड मिला, निसर्गधामा, वो सुंदर था। फिर थोड़ा आगे गए तो हमने देखा कि मॉन्क्स मिल गए हमको, ये संत महात्मा मिल गए। फिर हम थोड़ा सा आगे गए तो बायलकूप के पास में, नियर बाय बायलकूप, बायलकूप के पास में हमें क्या देखने को मिला? हमें भारत की सबसे बड़ी तिब्बतन बसावट देखने को मिली। ये सारी चीजें इतनी सुंदर होंगी। और फिर वो बोल रहे हैं द मॉन्क्स, वो जो संत वगैरह होते हैं, ठीक है, in red ochre and yellow robes, जो इस तरीके के कपड़ों में होते हैं, ठीक है, are amongst the many surprises, ये बहुत सारे सरप्राइजेस में से एक हैं जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। सो, बेटा यहाँ देख रहे हो, मतलब मेरे को तो लग रहा है कि जल्दी से जल्दी अब हमें ना ये चैप्टर खत्म करने के बाद जाना चाहिए कूर्ग, एक बार कूर्ग का चक्कर लगा के आना चाहिए, क्योंकि वहां बहुत कुछ है देखने को। मतलब लोकेशन से लेकर के जगह फेमस भी बहुत प्यारी चीजों के लिए, मसाले, कॉफी, जंगल, जानवर, ये देखो इतनी बड़ी तिब्बत की सबसे बड़ी तिब्बतन बसावट यहाँ पे है। पहाड़ों पे चढ़ करके जाओगे तो नदियां बह रही हैं, जानवर देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे इतनी सारी एक्टिविटीज हैं करने के लिए, यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं, लोगों का इतिहास इतना अच्छा है। ऊपर से आप यहाँ पे जाओगे तो आपको शांति मिलेगी, क्योंकि वहां पे आपको एक इतने सारे संत महात्माओं की अलग से एक पूरी की पूरी लोकेलिटी मिल जाएगी। मतलब और क्या चाहिए, कितना सुंदर है, everything is so nice. So ये है पूरा का पूरा हमारा चैप्टर कूर्ग, जिसके अंदर लोकेश अब्रोल एक बहुत सी बहुत ही प्यारी जगह के बारे में बात कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने कहा था कि इस चैप्टर को इस जगह के बारे में जानने के बाद, इस टेक्स्ट को पढ़ने के बाद आपका मन करेगा कूर्ग जाने का। तो I hope आप सभी को ये चैप्टर बहुत ही अच्छा लगा होगा, चैप्टर को पढ़कर खूब मजा आया होगा और कहीं ना कहीं आपको मन कर रहा होगा कि यार कूर्ग जाना चाहिए, है ना। जिंदगी में कुछ करें ना करें, एक बार ही हम कूर्ग जरूर घूम करके आएंगे, वहां की कॉफी पियेंगे, वहां के मसाले देखेंगे, वहां के जंगलों में घूमेंगे, ब्रह्मगिरी पहाड़ पे जाएंगे, निसर्गधामा जाएंगे, वहां के जानवरों को देखेंगे, कावेरी नदी में जाएंगे, हर एक चीज करनी है। सो, ये सारी चीजें जो हैं वो बहुत ही अच्छी हैं, चैप्टर बहुत ही प्यारा है। अब इस चैप्टर को एग्जाम्स के लिए आप लोगों को दोबारा से एक बारी क्या करना है, इसका रिवीजन करते रहना है। तो इस पूरी वीडियो के अंदर मैंने आपको पूरा कूर्ग का क्या कर दिया है, कूर्ग का दे दिया एक टूर। तो यहाँ पे अब मजा आ चुका है, हम लोग कूर्ग भी घूम चुके हैं, ठीक है बेटा। तो इसको रिवाइज करते रहिएगा, इसको अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिएगा और अगले लेक्चर में हम लोग घूमने जा रहे हैं कहीं और। सो, तैयार रहना अपनी अगली ट्रिप के लिए। मैं मिलूंगी आप लोगों से आपकी अगली क्लास में, जहां पर हम एक दूसरी ट्रिप पर जाएंगे। तो तब तक के लिए बच्चे bye bye, take care and thank you so much.